आज हम मिठाई में बर्फ़ी बनाने वाले हैं। वैसे तो बर्फ़ी बनाने के लिए आपको खोआ और मिल्क पाउडर ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आज हम जो बर्फ़ी बनाने वाले हैं इसके लिए आपको खोआ और मिल्क पाउडर की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। ये बहुत ही आसान मिठाई है, कम चीज़ों में जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप भीगी हुई चने की दाल लिया है। दाल को हमने चार घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखा था। चार घंटे के बाद पानी से धोकर छान लिया है। आप देख सकते हैं दाल अच्छी तरीके से फूले हुए हैं। सबसे पहले हम दाल को पकाएंगे। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने एक कढ़ाई रख दिया है। अब कढ़ाई में हम पूरे दाल को डालेंगे और इसी में हम डालेंगे एक कप दूध। ये उबले हुए दूध हैं, इसको हमने पहले से उबाल कर लिया है। तो पूरे दूध को दाल में डाल देते हैं। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और दाल को 10 से 12 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे, क्योंकि इसमें हमने दूध डाला है इसलिए इसको हम धीमी आंच पर पकाएंगे जिससे दूध बहे ना। लगभग 12 मिनट के बाद दाल को हम देख लेते हैं। दाल अच्छे से पक गए हैं और इसके साथ साथ दूध भी गाढ़ा हो गया है। दाल को हम दाब कर दिखाते हैं। आप देख सकते हैं दाल अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब गैस को हम बंद करेंगे और इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। दाल अच्छे से ठंडा हो गया है। अब पूरे दाल को हम जार में डालकर पीसेंगे। तो दूध सहित पूरे दाल को हम जार में डालेंगे। दाल को हमने पीस लिया है, लेकिन ये पूरी तरह से तैयार नहीं है। अब इसी में हम दो बड़े चम्मच दूध की मलाई डालकर पीसेंगे, इससे बर्फ़ी और भी टेस्टी बनेगा। तो मिक्सी को हम एक बार फिर से चलाएंगे जिससे मलाई दाल में मिल जाए। आप देख सकते हैं इस तरह से हमने दाल को पीसकर तैयार कर लिया है। मिठाई के लिए हमने एकदम महीन पेस्ट बनाया है। अब इसी का हम मिठाई बनाएंगे। अब जो दाल का पेस्ट हमने बनाया है, पूरे पेस्ट को हम कढ़ाई में डालेंगे। जिस कढ़ाई में हमने दाल को पकाया है उसी में हम मिठाई को बनाएंगे। पूरे पेस्ट को हम कढ़ाई में डाल देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो तिहाई कप चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जितना मीठा आप खाते हैं उसी हिसाब से चीनी डाल सकते हैं, लेकिन चीनी बहुत कम भी न करें, क्योंकि मिठाई थोड़े मीठे रहेंगे तभी अच्छे लगेंगे। अब इसे हम लगातार चलाते हुए मीडियम आंच पर भूनेंगे। इसको हमें तब तक भूनना है जब तक चीनी गलकर पक न जाए। अभी इसमें जैसे जैसे चीनी गल रहा है तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे गीला हो रहा है, लेकिन हमें इसे तब तक भूनना है जब तक इसमें चीनी का पानी जल न जाए। जब चीनी इसमें गलकर पक जाएगी तब ये सूखा हो जाएगा। बर्फ़ी के लिए मिश्रण हमें एकदम सूखा बनाना है। जब ये सूखे रहेंगे तभी बर्फ़ी जमेगा। लगभग 10 मिनट पकाने के बाद अब इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच येलो Food Colour डालेंगे। कलर optional है, अगर आपके पास कलर नहीं है तो आप बिना कलर के बर्फ़ी बना सकते हैं। कलर को अच्छे से मिला लेते हैं।
अब इसमें हम दो छोटी चम्मच Desi ghee डालकर मिलाएँगे। पहले एक चम्मच घी डालकर मिला लेते हैं। अगर ज़रूरत पड़ी तो एक चम्मच घी हम और डालेंगे। घी डालने से क्या होगा, बर्फ़ी का स्वाद और बढ़ जाएगा और जो बर्फ़ी कढ़ाई में चिपके हैं वो छोड़ देंगे। इससे बर्फ़ी भी जल्दी जमेगी। अभी थोड़ा घी कम लग रहा है तो एक चम्मच घी हम और डालकर मिलाएंगे। घी डालने के बाद अभी बर्फ़ी को हम चार से पाँच मिनट तक और पकाएंगे, जिससे बर्फ़ी एकदम सूखे हो जाएं, क्योंकि बर्फ़ी सूखे रहेंगे तो जल्दी जमेंगे। और गैस को हम मीडियम में रखेंगे, तेज़ नहीं करेंगे। बर्फ़ी को हमने पका लिया है, अब इसे हम चेक करेंगे। अगर बर्फ़ी की गोली बने तो समझिए बर्फ़ी तैयार है। आप देख सकते हैं बर्फ़ी गोली बन रहा है, ये चिपक नहीं रहा है, यानी कि बर्फ़ी तैयार है। अब गैस को हम बंद करेंगे और बर्फ़ी को जमा कर सेट करेंगे। बर्फ़ी को हम इसी बॉक्स में जमा कर सेट करेंगे। इसमें हमने बटर पेपर लगा दिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा तेल लगाएंगे। तेल हमने लगा दिया है। अब पूरे बर्फ़ी को हम इसमें डालकर सेट करेंगे। बर्फ़ी को हम फैलाकर एक लेवल में कर देते हैं, जिससे बर्फ़ी कहीं से मोटे पतले न रहें, एक बराबर में जमे। वैसे आप चाहें तो इस बर्फ़ी को थाली या फिर प्लेट में जमा सकते हैं, उसमें भी ये बर्फ़ी आसानी से जमेंगे। बर्फ़ी को हमने सेट कर दिया है। अब इसके ऊपर से हम थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ता लगाएंगे। आप चाहें तो इसकी जगह काजू बादाम भी लगा सकते हैं। इसे हल्के हाथ से दाब देते हैं, जिससे पिस्ता बर्फ़ी में चिपक जाए। बर्फ़ी को हमने पूरी तरह सेट कर दिया है। अब इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए पंखे की हवा में रखेंगे, जिससे बर्फ़ी जमकर टाइट हो जाए। लगभग बीस मिनट के बाद बर्फ़ी जमकर टाइट हो गया है। अब बर्फ़ी को हम काट कर दिखाते हैं। तो पहले बर्फ़ी को हम बाहर निकाल लेते हैं। अब बर्फ़ी को हम छोटे-छोटे पीस में काट लेते हैं। इसको आप जैसा चाहें छोटे बड़े पीस में काट सकते हैं। काटने के बाद आप देख सकते हैं ये बर्फ़ी हमारी तैयार है। कितना बढ़िया चने की दाल की बर्फ़ी बनी है, बहुत ही मुलायम बढ़िया बर्फ़ी बनी है। बर्फ़ी को हम तोड़कर दिखाते हैं। तोड़ने से आपको पता चल रहा होगा बर्फ़ी कितने मुलायम बने हैं। तो आप भी इस तरह से घर पर बिना मावा मिल्क पाउडर के बर्फ़ी आसानी से बना सकते हैं। ये बर्फ़ी जल्दी ख़राब नहीं होंगे। इसे आप एक हफ्ते रख कर खा सकते हैं। ये ऐसे मुलायम बने रहेंगे, टाइट बिल्कुल नहीं होंगे। आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा।